नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Aaryaa News पर। आपके साथ मैं हूं पल्लवी रविंद्र सिंह। बुलेटिन की शुरुआत इस वक्त की बड़ी खबर के साथ। आपको बता चले, डेंगू के बढ़ते मामलों को लेकर डीएम अब सख्त हो चले हैं। डीएम ने जिला अस्पताल का औचक निरीक्षण किया है। हॉस्पिटल पहुंचकर मरीजों का हालातों का जायजा लिया है, हालचाल जाना है। लापरवाही पर डीएम ने कार्रवाई भी की है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता चले, डीएम ने कहा है कि जिले में अब तक 20 लोगों की मौत हो चुकी है। जिले में डेंगू मरीजों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। इस वक्त की बड़ी खबर Aaryaa News के जरिए आपकी टेलीविजन स्क्रीन पर है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता चले कि लगातार डेंगू के जो मरीज हैं वो निकलकर सामने आ रहे हैं, जिसको देखते हुए अब डीएम साहब ने औचक निरीक्षण किया, निर्देश दिए हैं और ये भी बताया है कि किस तरीके से डेंगू के केसेस लगातार बढ़ते जा रहे हैं। अब तक 20 लोगों ने अपनी जान गंवा दी डेंगू की वजह से। विस्तार से खबरों की तरफ बढ़ेंगे। दिल्ली के मुख्यमंत्री और Aam Aadmi Party के संयोजक Arvind Kejriwal Ayodhya दौरे पर हैं और Kejriwal ने आज सुबह हनुमानगढ़ी और रामलला के दर्शन किए हैं। दर्शन के बाद Kejriwal ने बड़ा ऐलान किया। पत्रकारों के साथ बातचीत में Kejriwal ने कहा है कि अगर यूपी में हमारी सरकार बनती है तो प्रदेश के सभी लोगों को Ayodhya में रामलला के मुफ्त दर्शन किए जाएंगे। Kejriwal ने आज कहा है कि मुझे भगवान के दर्शन करने का सौभाग्य मिला और मैं चाहता हूं कि हर भारतवासी को ये सौभाग्य मिले। Kejriwal ने कहा है कि हम दो काम करने वाले हैं। पहला, हम दिल्ली के अंदर मुख्यमंत्री तीर्थ योजना चला रहे हैं। इसके तहत लोगों को मुफ्त तीर्थ यात्रा कराई जा सकेगी। कल सुबह दिल्ली कैबिनेट की विशेष बैठक बुलाई गई है। बैठक में हम Ayodhya को भी मुख्यमंत्री तीर्थ योजना में शामिल करेंगे। अब दिल्ली के लोग राम जन्मभूमि के भी मुफ्त दर्शन कर पाएंगे। वहीं अगर यूपी में हमारी सरकार बनी तो हम सभी प्रदेशवासियों को Ayodhya में रामलला के मुफ्त दर्शन कराएंगे। उन्होंने कहा है कि आज Ayodhya आने का सौभाग्य मिला और इस अवसर पर मैं सभी देवताओं से हाथ जोड़कर विनती करता हूं कि देश को महामारी से मुक्ति दिलाएं। Kejriwal ने आगे कहा है कि मैं हमेशा मानता हूं कि हमारे देश के लोग बहुत अच्छे हैं। हमारे देश को अभी तक बहुत आगे जाना चाहिए था, दुनिया का नंबर वन देश बनना चाहिए था, लेकिन आज हमारे देश के अंदर गरीबी है और आज हमारे देश के अंदर अशिक्षा है, तरह तरह की बीमारियां हैं, भिन्न भिन्न समस्याएं हैं। मैं सभी देवताओं से प्रार्थना करता हूं कि मेरा भारत जल्दी दुनिया का नंबर वन देश बने और हम 130 करोड़ भारतवासी मिलकर इसको संभव बनाएं। तो नवाब मलिक ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा है कि फर्जी दस्तावेज बनाकर कोई व्यक्ति शेड्यूल कास्ट के कोटे में अगर नौकरी हासिल करता है तो किसी गरीब का हक मारा जा रहा है। तो इस लड़ाई को लेकर हमें आगे बढ़ना चाहिए। मुंबई में किसी भी व्यक्ति का बर्थ सर्टिफिकेट ऑनलाइन सर्च किया जा सकता है। समीर वानखेड़े की बहन यास्मीन का बर्थ सर्टिफिकेट ऑनलाइन अवेलेबल है, लेकिन समीर वानखेड़े का नहीं। हमने बहुत सर्च किया लेकिन यह सर्टिफिकेट नहीं मिला। Schedule caste certificate validity committee के पास ये मामला जाकर इसकी जांच होनी चाहिए। मैं पहले दिन से कह रहा हूं कि एनसीबी में वसूली हुई है, मालदीव में भी वसूली हुई है, बड़ी मात्रा में पैसे बनाए गए। नवाब मलिक ने आरोप लगाया है कि समीर वानखेड़े ने फर्जी सर्टिफिकेट के आधार पर नौकरी हासिल की, उन्होंने किसी दलित भाई का हक छीना है। हम उस दलित भाई को उसका हक अधिकार दिलाकर रहेंगे।
तो भारत की पहली स्वदेशी कोरोना वैक्सीन कोवैक्सीन को आज अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इस्तेमाल की मंजूरी मिल सकती है। आज विश्व स्वास्थ्य संगठन की बैठक में यह फैसला लिया जा सकता है। आपको बता चले, विश्व स्वास्थ्य संगठन आज भारत के स्वदेशी कोरोना रोधी टीके कोवैक्सीन को मंजूरी दे सकता है। इस संबंध में संगठन की टेक्निकल एडवाइजरी ग्रुप की आज बैठक है। भारत बायोटेक द्वारा विकसित कोवैक्सीन को मंजूरी का आवेदन जून 2021 में दिया गया। मंजूरी मिलने के बाद इस टीके को लगवाने वाले अंतर्राष्ट्रीय यात्राएं कर सकेंगे। पिछले सप्ताह WHO की प्रमुख वैज्ञानिक डॉक्टर सौम्या स्वामीनाथन ने बताया था कि 26 अक्टूबर को होने वाली बैठक में हैदराबाद की भारत बायोटेक के कोवैक्सीन टीके को विश्व स्तरीय आपात इस्तेमाल की सूची में शामिल करने पर फैसला होगा। WHO की मुख्य वैज्ञानिक सौम्या स्वामीनाथन के अनुसार वैश्विक स्वास्थ्य निकाय का तकनीकी सलाहकार समूह 26 अक्टूबर को कोवैक्सीन के लिए आपातकालीन उपयोग सूची पर विचार करने के लिए बैठक करेगा। बताते चले, कोवैक्सीन का कोरोना महामारी के खिलाफ टीकाकरण अभियान में देश भर में उपयोग किया जा रहा।